Hello guys welcome back to my other vlog guys मुझे आज एक मैच खेलने जाना था जो कि तूनामेंट का आज फाइनल मैच है जो कि हमें खेलने जाना है दुबारा से और ये टूनामेंट की मैच है सोधी सोपूर में हो रही है जो कि आरा डिस्टिक में आती है इस मैच की पूरी वीडियो आपको इस व्लॉग में दिखने वाली है तो आप सब मेरे वीडियो को एंड तक देखें और अगर आप चैनल पर मेरे नय हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्रेस करें जिसके करण हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जहां से हम ट्रेन पकरेंगे स्टेशन से और जाएंगे सोधी तो पुटो मिलते हैं आप से ताप पुरे स्टेशन पर कि अच्छा आप अच्छा आप कि अच्छा आप कि अच्छा आप कि अच्छा अच्छा इस अभी हम सोधी सोपुरे स्टेशन पर पहुच चुके हैं और अच्छा इस अभी हम सोधी सोपुरे स्टेशन पर और जा रहे हैं अपने ग्राउंड की तरफ टेंपू वाले से पूचा कि भाई ग्राउंड तक चलो गए तो बोला भाई कि दो ही कोई है तो रिजर्व में करके जाना परेगा तो उसका दो सो रुपया ले रहा था इसलिए बोले भाई ज्यादा दूर भी नहीं है छे किलो जो फाइनल मैश था उसका टॉस हो चुका है हम लोग बहुत जादा लेट हो चुके है क्योंकि बीच में ट्रेन का जो टाइमिंग था वहीं आने में और जहां पर आना था वहां पर पहुंचने में बीच में हाल्ट पर रुखी वीटी ट्रेन तो बहुत जादा लेट हो ग जीत कर हमारी पहले फिल्डिंग आई है तब आधे रास्ते में पैदल यहार है अभी तकरीवन चार किलोमेटर तक पैदल आ गए अभी दो डाई किलोमेटर और जाना है तो उसलिए लेट हो जा रहा है तो उसलिए ग्रांड बे जाकर और जाने के बाद में ज़्यादा कुछ इस ग्राउंड के बारे में दिखा नहीं पाऊंगा जल्दी जल्दी केमरा सेट अप करके फिल्डिंग में चला जाऊंगा जाइस देख सकते हैं अभी मुझे एक पार्टनर मिल गया है जो जारा तर रास्ते में तो मैंने इसे बोला कि भाई चलो थोड़ा एकेडमी के पास छोड़ देना बहुत जादा लेठ हो चुका है तो यह भाई मुझे थोड़ा मुझे थोड़ा मुदद देदी है देख सकते इनको हाइ कर दो है देख सकते हैं यही जो है सक्स जो मुझे लाकर आप एकेडमी के पास छोड़ रहा है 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 क्ली गाइस कैसे भी थक्खार कर हम अपने मैच के सेंटर पर पहुँच चुके अब आगे आपको दिखाते हैं व्लोग नाइट है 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 वैज़ लग आगे खीडे आगे आगे एख सब्सक्की आगे ओडेशिश में हैज़े गैब लक्ताष है इक उल्हटे सेंटर आगे गलता टागे आगे एक जिए झालागे इस हम सब का फॉर्स टीनिंग बीच चुका है लेकिन वीरोधी टीम ने 20 ओवर में 99 रन की टार्गेट दिये तो अभी तो मैं फॉर्स डाउन जाने वाला हुते चेस करने में इजी तो लग रहा है लेकिन लोग स्कुरिंग बहुत ज्यादा हाड होता है इसलिए अपना वीरोधी बचा कर हमें खिलना परेगा बिकेट ही ने गिर रहता तो जादू टूना किया और उसके बाद बिकेट आ गया बिद्वान खाने तो इसन ओख अथन खाने तो इसलिए ऐसन बाहए शौद अगवाई श्णना शौदध भाए शौद ऑज़ आसा पी तो इसलिए ऑटिर गोग कंट्रों तो आप देख सकते हैं यह है मैंनेजमेंट खाना ऐसा है पांच हजार दिये हैं परसे तीन सो तीन सो तीन सो गोल के दो सो रुपया तीन कर दिये हैं यह मत करियेगा अगले वार समत भरियेगा जो भी है आपके सब्सक्राइबर यह एक्स्प्रियंस बता रहे है पैसा पर बाद है पूरा है हाँ है अब अब फ्यरा में तुम्हा आया था वाँबावा पहले आई ऐसे लिये अच्छा जोए है तो तक वी किया था इन पड़ गिया था उसका बैंब अमाग गिया था किया था हूं वह जो कर रहा है वह चंटे थी मोरी भी नहीं नंबर दे दिया अज़ना आ ह। आपर जी आंप्ड की चुक नहीं हुआ बात हिए मैं आपका शकश्ट का कुल बात है। टिए लटका दंपर ले रहा है, यह लटका चलती जलते प्यार कर रहा बाई आप बाई रहा है आजा रहा है टिकत दिखाये भी अपना तीकट दिखाईए तीकट गट है हमें अपने दानापूर जक्षन पर पहुंच चुके हैं और अब हम रूम पर जा रहे हैं हम अपने रूम पर आ गयें और आज की मैस के पारे में हम आप अब को बता दे तो इतना मैस सोच कि गए तो तुना उस नगी मैंने रात को प्लान बनायातीं ही कि कल की मै जमी मैं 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 निया किसी भी तरा अब गया राष्ते में तो रिजल्ब में करके जाने के लिए बोल रहा था 200 रुपय में तो वो टेम्पू छोर के गाये तो फिर रास्ते में फोन आ रहा है कैप्टेन का भाई लेट हो रहा है कहा हो जल्दी आप टॉस हो चुका है और फिल्डिंग आई यह पहले फिर उसके बाद जल्दी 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 दोर द लिक करके कि 13 ओवर में बिरोधी टीम ओल आउट हो गया 13 ओवर में बिरोधी टीम ओल आउट हो गया 99 रन पे और उसके बाद हम लोग को चेस करना था 20 ओवर में 100 रन की टार्गेट तो हमारे तरफ से दो सिनियर प्लियर जो थे वो ओपेन गया और इधर से लोई स्कुरी ग करनी परी फिर उसके बाद एक बैट्सन जो था ओपनर वो आउट हो गया फिर मैं गया जिस टाइम उस टाइम टीम के जितने के लिए 22 रन चाहिए थे उसमें से मैंने 13 रन बनाए और नोट आउट आया था तो इसी के साथ मैं इस ब्लोग को एंड करता हूं मिलता हूं ये क